Hello dear student, welcome back my YouTube channel. मैं सुधा त्रिपाठी। आज के क्लास में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ हिंदी संबंधित सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है, या हम सभी जानते हैं हमारे देश में सबसे ज़्यादा क्या बोली जाती है, हिंदी भाषा ही बोली जाती है। तो आज की क्लास में मैं आप लोगों को हिंदी भाषा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली हूँ जो आपके आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए इम्पॉर्टेंट होने वाला है। यदि आपके मन में हिंदी भाषा से संबंधित कुछ सवाल हो तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। और यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन का बटन हिट करना मत भूलें, जिससे मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए फिर ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? इसका सही आंसर होगा हिंदी। भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली कौन सी भाषा है? हिंदी है। और ये किस लिपि से ली गई है? देवनागरी लिपि से ली गई है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार हिंदी भारत की राजभाषा है? प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार हिंदी भारत की राजभाषा है? अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में ये हिंदी राजभाषा के रूप में जानी जाती है। अगला प्रश्न है, हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मैथिली किस राज्य की भाषा है? मैथिली किस राज्य की भाषा है? इसका सही आंसर होगा बिहार का। मैथिली किस राज्य की भाषा है? बिहार की भाषा है। इसके पहले क्लास में हमने आप लोगों को भाषा और बोली से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। यदि आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां आप लोग जाके इजीली भाषा और बोलियों से रिलेटेड प्रश्नों को देख सकते हैं। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। आगे प्रश्न है, भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? इसका सही आंसर होगा मैथिली शरण गुप्त। भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? मैथिली शरण गुप्त। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? इसका सही आंसर होगा मैथिली शरण गुप्त। भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? मैथिली शरण गुप्त है। आगे प्रश्न देखते हैं, आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है गाइस, आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर है महादेवी वर्मा को। आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा को। अगला प्रश्न है हमारा, हिंदी विषय पर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले कौन थे?
हिंदी विषय पर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा सुमित्रानंद पंत जी थे। हिंदी विषय पर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले कौन थे? सुमित्रानंद पंत जी हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा मुंशी प्रेमचंद्र। कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? मुंशी प्रेमचंद्र जी को। आगे प्रश्न है, साहित्यकार अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है? साहित्यकार अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है? साहित्यकार अज्ञेय जी का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ये अज्ञेय जी का पूरा नाम है। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी का प्रथम पत्र कौन सा है? हिंदी का प्रथम पत्र कौन सा है? इसका सही आंसर होगा उतंड मार्तंड। हिंदी के समाचार पत्र पत्रिकाओं पे मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे वीडियो बना रखी है। यदि आप लोगों ने नहीं देखा है गाइज, आई होप आप लोगों ने जरूर देखा होगा। यदि आप लोगों ने अभी तक उस क्लास के वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो प्लीज़ जाके आप हिंदी के पत्र पत्रिकाओं से संबंधित प्रश्नों को देख सकते हैं। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। आगे प्रश्न है, भारत में संस्कृत माँ है, हिंदी बहुरानी है और अंग्रेजी नौकरानी है, किस महापुरुष के अनमोल वचन है? प्रश्न ध्यान से देखिए, भारत में संस्कृत माँ है, हिंदी बहुरानी है और अंग्रेजी नौकरानी है, किस महापुरुष के अनमोल वचन है ये? इसका सही आंसर होगा डॉक्टर कामिल बुल्के ने। ये किसके वचन है? डॉक्टर कामिल बुल्के के। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? आई होप आप लोगों को इस प्रश्न का आंसर पता होगा। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? भारत का शेक्सपियर कालिदास जी को कहा जाता है। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास जी को कहा जाता है। आगे प्रश्न देखते हैं, मध्य प्रदेश के किस जिले को देश का प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया है? प्रश्न ध्यान से सुनिए, मध्य प्रदेश के किस जिले को देश का प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया है? इसका सही उत्तर होगा नरसिंहपुर को। किसको घोषित किया गया है? नरसिंहपुर को प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? इसका सही उत्तर होगा उर्वशी। रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। किस रचना के लिए? उर्वशी के लिए। आगे प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? प्रश्न ध्यान से देखिए, रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? इसका सही आंसर होगा उर्वशी। उर्वशी रचना के लिए रामधारी सिंह दिनकर को क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। आगे प्रश्न देखते हैं, देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका सही आंसर होगा आगरा में। कहाँ स्थापित किया जा रहा है? आगरा में। आगरा में देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय स्थापित किया जा रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक भाषाएं किस देश में बोली जाती हैं? विश्व में सर्वाधिक भाषाएं किस देश में बोली जाती हैं? तो इसका सही आंसर होगा भारत में। कहाँ बोली जाती हैं सर्वाधिक भाषाएं? भारत में बोली जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान के आठवीं अनुसूची के अनुसार कितनी भाषाओं को राजभाषा के रूप में संवैधानिक मान्यता प्राप्त है? इसका सही आंसर होगा 22 भाषाएं। 22 भाषाओं को राजभाषा के रूप में संवैधानिक मान्यता प्राप्त है। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी वर्णमाला में कितने स्वर और कितने व्यंजन होते हैं? हिंदी वर्णमाला में कितने स्वर और कितने व्यंजन होते हैं? तो हिंदी वर्णमाला में 11 स्वर और 33 व्यंजन होते हैं। क्या होते हैं? 33 व्यंजन होते हैं। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी में आशुलिपि के जन्मदाता कौन है? हिंदी में आशुलिपि के जन्मदाता कौन है? इसका सही आंसर है राधेलाल द्विवेदी। राधेलाल द्विवेदी जी हिंदी में आशुलिपि के क्या है? जन्मदाता हैं। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? महादेवी वर्मा जी को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? इसका सही आंसर होगा यामा। यामा के लिए महादेवी वर्मा को क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। आधुनिक, अगला प्रश्न है, आधुनिक युग के चरण कौन है? आधुनिक युग के चरण कौन है? इसका सही उत्तर होगा रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर आधुनिक युग के क्या है? चरण है। आगे प्रश्न देखते हैं, देवताओं की लिपि किसे कहा जाता है? अगला प्रश्न है, देवताओं की लिपि किसे कहा जाता है? देवताओं की लिपि देवनागरी लिपि को कहा जाता है। देवनागरी लिपि को क्या कहा जाता है? देवताओं की लिपि कहा जाता है। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी भाषा का प्रथम महाकाव्य किसे कहा जाता है? हिंदी भाषा का प्रथम महाकाव्य किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा पृथ्वीराज रासो को। पृथ्वीराज रासो को हिंदी भाषा का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है, जिसकी रचना किसने की थी? चंद्रवरदाई ने की थी। जिसकी रचना किसने की थी? चंद्रवरदाई ने की थी। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी गद्य के प्रतिष्ठापक कौन है? हिंदी गद्य के प्रतिष्ठापक कौन है? इसका सही उत्तर होगा आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हिंदी गद्य के क्या है? प्रतिष्ठापक हैं। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी खड़ी बोली के जन्मदाता कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है गाइस, हिंदी खड़ी बोली के जन्मदाता कौन है? हिंदी खड़ी बोली के जन्मदाता हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। हिंदी खड़ी बोली के जन्मदाता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। आगे प्रश्न है, हिंदी साहित्य में हालावाद के प्रवर्तक कौन थे? हिंदी साहित्य में हालावाद के प्रवर्तक कौन थे? तो हिंदी साहित्य में हालावाद के प्रवर्तक हरिवंश राय बच्चन जी हैं। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा इंदुमती। हिंदी साहित्य की कहानियां और उपन्यास पे ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है अपने चैनल पे, यदि आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, प्लीज़ जाके जरूर वॉच कर लीजिएगा। I hope आप लोगों ने वॉच किया होगा, बट यदि अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप लोग जाके ज़रूर वॉच कीजिए।
चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी के प्रथम कवि कौन है? हिंदी के प्रथम कवि कौन है? हिंदी के प्रथम कवि सिद्ध सरप्पा जी हैं, जिनका समय है नौवीं शताब्दी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछा जाता है कि हिंदी के प्रथम कवि कौन है। हिंदी के प्रथम कवि हैं सिद्ध सरप्पा जी, जिनका समय है नौवीं शताब्दी। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है? हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है? हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार ग्रंथ है, जिसकी रचना किसने की थी? देवसेन वमत ने। जिसकी रचना किसने की थी? देवसेन वमत ने। और पहली रचना है श्रावकाचार ग्रंथ, हिंदी की प्रथम रचना है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन है? हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? हिंदी का प्रथम उपन्यास परीक्षा गुरु है, जिसे किसने लिखा है? श्रीनिवास दास वमत ने। जिसे किसने लिखा है? श्रीनिवास दास वमत ने परीक्षा गुरु लिखा है और ये हिंदी का प्रथम उपन्यास है। मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस, जितने भी प्रश्न आज की क्लास में मैं आप लोगों को बता रही हूँ सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप एक भी प्रश्न स्किप मत कीजिएगा, प्लीज़ सारे प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है हिंदी भाषा के लिए। चलिए आगे देखते हैं, हिंदी की प्रथम पत्रिका कौन सी है? हिंदी की प्रथम पत्रिका की हिंदी की प्रथम पत्रिका कौन सी है? संवाद कौमुदी। हिंदी की प्रथम पत्रिका कौन सी है? संवाद कौमुदी। आगे प्रश्न देखते हैं, हिंदी का सर्वप्रथम गीत लेखक कौन है? हिंदी का सर्वप्रथम गीत लेखक कौन है? इसका सही उत्तर होगा विद्यापति। हिंदी के सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन से हैं? हिंदी के सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन से हैं? इसका सही आंसर होगा सुधा वर्षण। हिंदी के सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन से हैं? सुधा वर्षण। आगे देखते हैं प्रश्न, हिंदी का प्रथम एकांकी कौन सा है? अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम एकांकी कौन सा है? इसका सही आंसर होगा एक घूंट। आगे प्रश्न देखते हैं, मैला आंचल उपन्यास के लेखक कौन है? मैला आंचल उपन्यास के लेखक कौन है? इसका सही आंसर होगा फणीश्वर नाथ रेणु। आगे प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालखंडों में विभाजित किया गया है? इस टॉपिक पे ऑलरेडी मैं क्लास ले चुकी हूँ और आपको मेरे चैनल पे वीडियो देखने को मिल जाएगा हिंदी साहित्य को कितने कालों में विभाजित किया गया है। आप लोग प्लीज़ ज़रूर वॉच कीजिएगा, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चार कालखंडों में विभाजित किया गया है। पहला है आदिकाल या वीरगाथा काल, दूसरा है मध्यकाल या भक्ति काल, तीसरा है उत्तर मध्यकाल या रीतिकाल और चौथा है आधुनिक काल। ये चार कालखंडों में हिंदी साहित्य के इतिहास को विभाजित किया गया है। आज की क्लास में मैं आप लोगों के साथ हिंदी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को शेयर की हूँ। I hope आप लोगों को सारे प्रश्न अच्छे लगे हों और इसका सेकेंड पार्ट मैं जल्दी ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये हिंदी सामान्य ज्ञान वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का फर्स्ट क्लास था। आप लोग वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा और यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन हिट करना मत भूलें। Thanks for watching, bye bye.